प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों के महासम्मेलन को किया संबोधित, कहा एमएसपी न बंद होगी न खत्म होगी। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों के नाम लिखा पत्र, कहा नए कृषि कानूनों से देश के किसान होंगे स्वतंत्र और सशक्त। परिवहन मंत्री ने बताया हरियाणा रोडवेज की दिल्ली जाने वाली बसों का किसान आंदोलन समाप्त होने तक नहीं किया जाएगा संचालन। और सिरसा में किया गया सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन, इन स्टेशनों के माध्यम से किसानों को दी जाएंगी कृषि संबंधी जानकारी। नमस्कार, मैं ममता रानी, अब समाचार विस्तार से। दिल्ली की सीमाओं पर जारी किसानों के आंदोलन के मसले पर गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने साफ किया कि कोर्ट ने कानून के खिलाफ प्रदर्शन के अधिकार को मान्यता दी है। उस अधिकार में कटौती का कोई सवाल नहीं, बशर्ते वो किसी और की जिंदगी को प्रभावित न कर रहा हो। मुख्य न्यायाधीश ने कहा, किसानों को प्रदर्शन का अधिकार है, उसमें कोई कटौती नहीं, लेकिन खाली प्रदर्शन से भी कोई नतीजा नहीं निकलेगा। इसके लिए सरकार से संवाद होता रहना चाहिए, भले ही उसके शुरुआती नतीजे न निकले। इसलिए हम किसान संगठनों और सरकार के नुमाइंदों वाली कमेटी के गठन पर विचार कर रहे हैं। कमेटी दोनों पक्षों से बातचीत करेगी और जब तक वो किसी निष्कर्ष पर पहुंचती है तब तक प्रदर्शन चल सकता है, बशर्ते इससे किसी भी तरह के जानमाल का नुकसान न हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज मध्य प्रदेश में किसान महासम्मेलन को वर्चुअल माध्यम से संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने किसानों की सबसे बड़ी चिंता न्यूनतम समर्थन मूल्य को लेकर एक बार फिर कहा कि एमएसपी न बंद होगी और न ही खत्म होगी।
कानून लागू होने के बाद भी एमएसपी की घोषणा हुई, एमएसपी पर सरकारी खरीदी हुई, उन्हीं मंडियों में हुई, तो क्या कोई समझदार इस बात को स्वीकार करेगा कि एमएसपी बंद हो जाएगी? और इसलिए मैं कहता हूं, इससे बड़ा कोई झूठ नहीं हो सकता, इससे बड़ा कोई षड्यंत्र नहीं हो सकता।
और इसलिए मैं देश के प्रत्येक किसान को ये विश्वास दिलाता हूं कि पहले जैसे एमएसपी दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी। एमएसपी न बंद होगी न समाप्त होगी।
प्रधानमंत्री ने कहा कि कुछ लोग किसानों के कंधों पर रखकर बंदूक चला रहे हैं। वे कृषि सुधारों पर झूठ का जाल फैला रहे हैं। किसानों को जमीन जाने का डर दिखाकर अपनी राजनीति चमका रहे हैं।
सचमुच में तो देश के किसानों को उन लोगों से जवाब मांगना चाहिए जो पहले अपने घोषणा पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे, वकालत करते थे और बड़ी-बड़ी बातें करके किसानों के वोट बटोरते रहे, लेकिन अपने घोषणा पत्र में लिखे गए वादों को भी पूरा नहीं किया। सिर्फ इन मांगों को टालते रहे क्योंकि किसानों की प्राथमिकता नहीं था और देश का किसान इंतजार ही करता रहा।
प्रधानमंत्री ने कहा कि यह बात सही है कि किसान कितनी भी मेहनत कर ले, लेकिन फल सब्जियों का सही भंडारण न हो तो बहुत नुकसान होता है। करीब एक लाख करोड़ के फल सब्जियां इस वजह से बर्बाद हो जाते हैं। पहले इसे लेकर बहुत उदासीनता थी, लेकिन अब सरकार की प्राथमिकता देश में कोल्ड स्टोरेज का स्ट्रक्चर बनाना है।
एक अनुमान है कि करीब करीब एक लाख करोड़ रुपए के फल, सब्जियां और अनाज हर साल इस वजह से बर्बाद हो जाते हैं। लेकिन पहले इसे लेकर भी बहुत ज्यादा उदासीनता थी। अब हमारी प्राथमिकता भंडारण के नए केंद्र, कोल्ड स्टोरेज का देश में विशाल नेटवर्क और उससे जुड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, ये भी हमारी प्राथमिकता है।
केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि किसानों के हित में बनाए गए कृषि सुधार कानूनों से देश के किसान स्वतंत्र और सशक्त होंगे। उन्होंने कहा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने बिना किसी भेदभाव के सभी की सेवा करने का प्रयास किया है।
पत्र में कृषि मंत्री ने कहा कि बीते दिनों में अनेक राज्यों के किसानों और किसान संगठनों ने इन कानूनों का समर्थन किया है। किसानों को दिए गए आश्वासन पत्र में कहा गया है कि सरकार एमएसपी को लेकर लिखित में आश्वासन देने को तैयार है। राज्यों को एपीएमसी के बाहर निजी बाजार पर कर लगाने की अनुमति होगी और विवाद सुलझाने के लिए अदालत जाने का विकल्प भी मिलेगा। राज्य को कृषि समझौते को पंजीकृत करने का अधिकारी भी मिलेगा और किसानों की जमीन पर कब्जा, भूमि हस्तांतरण, बिक्री, लीज और गिरवी की अनुमति नहीं होगी। किसान की जमीन पर कॉन्ट्रैक्टर द्वारा कोई स्थायी बदलाव नहीं किया जाएगा। किसानों की जमीन पर अस्थायी निर्माण के लिए ठेकेदारों को ऋण नहीं मिलेगा। किसी भी स्थिति में किसानों की जमीन जब्त करने की प्रक्रिया की अनुमति नहीं होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट के माध्यम से किसानों से इस पत्र को पढ़ने का आग्रह किया है।
लोकसभा और राज्यसभा में आए, तब भी यह विषय चर्चा में था। मैंने लोकसभा और राज्यसभा के फ्लोर पर देश भर के किसानों को आश्वस्त किया था कि एमएसपी जारी थी, एमएसपी जारी है और आने वाले कल में भी एमएसपी जारी रहेगी। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी बल देकर पूरे देश को आश्वस्त किया कि एमएसपी जारी रहेगी, इसमें किसी को कोई शंका करने की आवश्यकता नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का एक्ट है, ये एक्ट बहुत ही सोच समझ के और पूरा का पूरा किसानों के हित में बनाया गया है। एक तो मैं आपको ये बताऊं कि इस कानून के माध्यम से कोई भी किसान इस बात के लिए बाध्य नहीं है कि वो।
आज चंडीगढ़ में परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने बताया कि दिल्ली से जयपुर या चंडीगढ़ से जयपुर जाने वाली सभी वॉल्वो बसें बंद हैं। उन्होंने कहा कि किसान आंदोलन के चलते हरियाणा रोडवेज की दिल्ली जाने वाली सभी बसें बंद कर दी गई थी। ये बसें आंदोलन समाप्त होने तक नहीं चलेंगी। उन्होंने कहा कि परिवहन विभाग को रोजाना करोड़ों रुपए का घाटा हो रहा है, जिसकी भरपाई सरकार द्वारा की जाएगी। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने कहा है कि आज तक देश और प्रदेश में जितने भी आंदोलन होते हैं, उसका असर सबसे पहले परिवहन पर ही पड़ता है।
इक्कीस सौ बसें चलती रहीं। जो इस तरह आंदोलन है, आज बाईस सौ के करीब हमारी बस चली हुई है। और जो वीडियो जो जो हमारी वॉल्वो बस है, जो दिल्ली से चलती हैं या जयपुर से, दिल्ली से जयपुर जाती हैं या चंडीगढ़ जयपुर, वो सारी बसें भी बंद हैं।
दिल्ली में जाने वाली सारी बसें जो प्रदेश की हैं इस समय बंद हैं, जब तक किसान आंदोलन खत्म नहीं हो।
कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने आज गुरुग्राम में बन रही पहली फूल मंडी का निरीक्षण किया और किसानों की समस्याएं सुनी। उन्होंने कहा कि इस फूल मंडी के बनने से किसानों को बेहतर लाभ मिलेगा और दिल्ली एनसीआर में अच्छे फूल की बिक्री पर भी लोगों को फायदा मिलेगा। कृषि मंत्री ने संबंधित अधिकारियों को आदेश दिया है कि जल्द से जल्द इस प्रोजेक्ट को पूरा किया जाए।
साढ़े आठ एकड़ में विश्व स्तरीय फूल मंडी बनाने की प्रपोजल है, उसको काम को हम स्पीड अप कर रहे हैं। दूसरा, इस मंडी में बहुत सारी चीज़ों की कमी है। आगे जो डेवलपमेंट के काम होने हैं, पानी की भरने की समस्या है, प्रॉपर बिजली सप्लाई की, ड्रेनेज की, उसके काम के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। इन दोनों मंडियों का, इस मंडी का सुधारीकरण होगा, फूलों की मंडी नहीं बनेगी। और हरियाणा सरकार तेज गति से मंडियों के सुधारीकरण पर लगी हुई है।
किसान आंदोलन को लेकर कृषि मंत्री ने कहा कि सरकार किसानों के हित में जो कदम उठा रही है वह बेहतरी के लिए है। उन्होंने कहा कि किसानों की तरफ से जो संशोधन की बात की गई है, सरकार उस पर बातचीत के लिए तैयार है। कृषि मंत्री ने कहा कि किसानों को अपना आंदोलन वापस लेकर सरकार से बातचीत कर गतिरोध खत्म करना चाहिए।
सरकार लिख के देने को तैयार हो गई है कि एमएसपी रहेगी, एमएसपी पर परचेज रहेगी। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में एसडीएम के बजाय आप कोर्ट की कार्रवाई चाहते थे, उससे भी सहमति कर दी है। और बहुत सारी चीज़ें जो आपने सुझाव दिए हैं वो मानने को तैयार हो गई है। हमारी सरकार किसान हितैषी सरकार है और किसानों के हित के लिए जो खासकर धरनार्थ किसान है उनसे हाथ जोड़ के हमारी प्रार्थना है कि एक वार्तालाप को दोबारा से शुरू करें और हर समस्या का समाधान बैठ के ही होता है।
चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने आज सिरसा में सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन किया। सामुदायिक रेडियो स्टेशन को राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के तहत स्थापित किया गया है। इसके माध्यम से किसानों को मौसम संबंधी जानकारी, विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों की सलाह और पशुपालन एवं गृह विज्ञान से संबंधित नवीनतम जानकारी प्रदान की जाएगी। कुलपति प्रोफेसर समर सिंह ने कहा कि सामुदायिक रेडियो स्टेशनों के प्रसारणों का कृषि विकास में महत्वपूर्ण योगदान होगा। इन स्टेशनों पर किसानों को ध्यान में रखकर कार्यक्रम प्रसारित किए जाएंगे ताकि किसान समसामयिक विषयों पर संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सके। समर सिंह ने कहा कि यह रेडियो स्टेशन स्थानीय संस्कृति, कला एवं ज्ञान को भी बढ़ावा देंगे और किसानों की आय में बढ़ोतरी करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। उन्होंने बताया कि इन स्टेशनों पर महिलाओं को स्वावलंबी व स्वरोजगारोन्मुखी बनाने संबंधी कार्यक्रम भी प्रसारित किए जाएंगे।
चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय एक साथ सात सामुदायिक रेडियो स्टेशन स्थापित करने वाला देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बन गया है।
लाभकारी होगा। इसमें सभी तरह की किसानों के लिए जानकारी यहाँ के वैज्ञानिक देंगे, चाहे वो पशुपालन के बारे में हो, खेती बाड़ी के बारे में हो, नवीनतम जानकारी जो भी कृषि क्षेत्र में है वो सभी तरह की जानकारी किसानों तक समय पर पहुँचे। जो भी फसल होगी, जो भी सीजन होगा, उसमें जिस प्रकार की फसल को सिफारिशें जो हमारी यूनिवर्सिटी करती हैं, समय समय पर सभी उपलब्ध कराएंगे। और।
देश में पिछले 24 घंटों के दौरान इकतीस हजार से अधिक लोग कोविड से स्वस्थ हुए। स्वस्थ होने की दर बढ़कर पिचानवे दशमलव चार प्रतिशत हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि अब तक पिचानवे लाख बीस हजार से अधिक लोग स्वस्थ हो चुके हैं। संक्रमित लोगों की संख्या केवल तीन दशमलव एक चार प्रतिशत रह गई है। इस समय लगभग तीन लाख तेरह हजार लोगों का इलाज चल रहा है। वहीं प्रदेश में कोरोना से स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख पैंतालीस हजार नौ सौ से अधिक हो गई है। प्रदेश में रिकवरी रेट छियानवे दशमलव एक सात प्रतिशत और मृत्यु दर एक दशमलव शून्य नौ प्रतिशत है। कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ देश एकजुट होकर लड़ रहा है। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें। मास्क हमेशा सही ढंग से पहनें, दो गज की दूरी बनाए रखें और हाथ बार-बार धोएं। प्रदेश से जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ Facebook, Twitter और YouTube के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल को फॉलो कर सकते हैं। अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों के महासम्मेलन को किया संबोधित, कहा एमएसपी न बंद होगी न खत्म होगी। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों के नाम लिखा पत्र, कहा नए कृषि कानूनों से देश के किसान होंगे स्वतंत्र और सशक्त। परिवहन मंत्री ने बताया हरियाणा रोडवेज की दिल्ली जाने वाली बसों का किसान आंदोलन समाप्त होने तक नहीं किया जाएगा संचालन। और सिरसा में किया गया सामुदायिक रेडियो स्टेशन का उद्घाटन, इन स्टेशनों के माध्यम से किसानों को दी जाएंगी कृषि संबंधी जानकारी। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।